हेलो, नमस्ते, welcome to Moni's kitchen. आज की जो सब्ज़ी बन रही है वो है बेसन के गट्टे की सब्ज़ी और ये बहुत ही बढ़िया बनती है और इसके स्वाद के सामने सारी सब्जियों का स्वाद आपको कम लगने लगेगा। एक ऐसी रेसिपी है। तो चले बनाते हैं। इसके लिए मैंने लिया है दो कटोरी बेसन। इसमें डाले हैं मसाले, हल्दी, धनिया, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी हींग और स्वाद अनुसार नमक डाल लीजिए। नमक हमें थोड़ा ही डालना है क्योंकि गट्टे में नमक पड़ेगा, फिर सब्ज़ी में पड़ेगा, तो उस हिसाब से नमक इतना नहीं होना चाहिए कि तेज़ हो जाए, इसलिए हिसाब से नमक डालिए। उसके बाद डाला है मैंने ये दो से तीन चम्मच सरसों का तेल। आपके पास रिफाइंड ऑयल है या फिर देसी घी, आप उसको देसी घी को भी मेल्ट करके डाल सकते हैं। और ये थोड़ा थोड़ा पानी मैंने इसमें डाल के इसका एक डो रेडी कर लिया है। पानी बहुत थोड़ा थोड़ा डालना है क्योंकि ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती बेसन का आटा लगाने के लिए। इसको हमने ढक के रख देना है दस से पंद्रह मिनट के लिए। दस से पंद्रह मिनट होने के बाद इसकी ऐसे मैंने लोई निकाल ली है और उसको रोल करके हमने इसके फिर गुलर बनाने हैं। ये इसके गुलर तैयार कर लिए हैं मैंने और पहले इसी ये कढ़ाई में पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। पानी अच्छे से गर्म हो गया है, उसमें हमने ये डाल देने हैं सारे गुलर और इसको अच्छे से उबलने देना है पानी में। अब हमने इसका एक दही का एक मैरिनेशन तैयार करना है इसमें डालने के लिए। इसके लिए मैंने लिया है आधी कटोरी दही, इसमें मैंने लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक और डाली है मैंने कसूरी मेथी एक चम्मच और थोड़ी सी मैंने डाली है इसमें सौंफ। अब इसको हमने अच्छे से इसमें मिक्स करके रख देना है। इस मसाले को हम बाद में यूज़ करेंगे जब सब्ज़ी बनाएंगे। इसे अच्छे से फेंट लीजिए, इसमें कोई भी गांठ ना रह जाए दही में, जो छोटे छोटे लम्स आ जाते हैं ना वो ना रह जाए, बिल्कुल भी दाना ना रह जाए दही का, ताकि जब हम सब्ज़ी में डालें तो वो अच्छे से उसमें जो ग्रेवी है उसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसको हमने एक साइड पर रख दिया, एक गूलर हमारे ढक के हमने उबलने रख दिए हैं। इसके पक जाने की जो सबसे बड़ी पहचान है वो है जब ये बन जाते हैं अच्छे से तो ये अपने आप ही पानी के ऊपर आने लगते हैं।
जब ये ऐसे इसमें ये थोड़े थोड़े जो डॉट पड़ गए हैं बीच बीच में, ये ऐसे निशान पड़ जाएँ और जब ये पानी के ऊपर आने लग जाएँ तो हमें इन्हें निकाल देना चाहिए। ये बन के रेडी हो गए हैं। देखिए कितने सॉफ्ट हो गए हैं कि पानी में टूट भी गए हैं। अब इनको आप अपने छोटे पीस में काटना है, बड़े पीस में काटना है, उस हिसाब से आप अपने कट करके रख लीजिए। देखिए अंदर से बेसन इसमें बिल्कुल भी कच्चा नहीं है। और इसका जो पानी हमने बचाया था ना, वो पानी फेंकना नहीं है बिल्कुल भी, ये हमें सब्जी में डालने के काम आएगा। और ये मैंने चार से पाँच टमाटर पानी में बॉईल करके रख लिए हैं। इनका छिलका इस तरह से निकाल के हम इसकी प्योरी कर लेंगे और इस प्योरी को हम सब्जी में यूज़ करेंगे। इससे जो है टमाटर अच्छे से पक जाते हैं और प्योरी अच्छी बनती है। ये सारे छील लिए, इसको मैं एक साइड पे ग्रेवी करके रख दूँगी। लिया है मैंने सब्जी के लिए थोड़ा सा ऑयल लिया है, सरसों का तेल। इसे गर्म होने के बाद डाला है इसमें जीरा, थोड़ी सी हींग। उसके बाद जो मैंने दो से तीन प्याज मीडियम साइज़ की कट करके रखी हुई थी बारीक, वो हमने डाल देनी है इसके अंदर। दो हरी मिर्च हैं ये, जो मैंने लंबी लंबी स्लाइस कर करके डाल दी हैं। और उसके बाद डाला है मैंने एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट। मसाला हमें मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेना है। ये प्याज अच्छे से भुन गई है, सारा मसाला भुन गया। उसके बाद जो हमने टमाटर की प्योरी करके रखी थी वो इसमें डाल दिया है। इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि टमाटर पहले से ही उबले हुए थे। इसके बाद डाले मसाले, इसमें हल्दी, धनिया पाउडर और ये डाला मैंने लाल मिर्च पाउडर। अपने स्वाद के हिसाब से आप सारे मसाले इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई भी एक्स्ट्रा मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इन्हीं मसालों से ही इसका स्वाद एकदम फर्स्ट क्लास निकल के आता है। अच्छे से मसाला पक जाने के बाद जब ये अच्छे से भुन जाए, इसमें ऑयल नज़र आने लग जाए, तब जो हमने दही को मैरिनेशन को तैयार करके रखा हुआ था वो हमने इसमें डाल देना है और उसे डाल के हमें इसको चलाते रहना है। इसको बिल्कुल भी रुकना नहीं है ताकि दही इसमें फट ना जाए। जब दही अच्छे से मिक्स हो जाए और उसमें एक उबाल आने लग जाए तब हमने इसको रोकना है। इससे आपको दही दही के छोटे छोटे जो होते हैं ना कण, वो बिल्कुल नहीं दिखेंगे। इसमें दही अच्छे से मिक्स हो जाएगा चलाने से। और जो पानी बचा हुआ रखा था गुलर के उबालने के बाद, वो पानी इसमें मिक्स कर दिया है मैंने।
और गूलर डालने के बाद इसको हमने पंद्रह मिनट तक, पंद्रह से बीस मिनट तक मीडियम फ्लेम पे इसको इसको उबालना है अच्छे से। ये डाला है मैंने स्वाद अनुसार नमक। अच्छा नमक हमने जो गूलर बनाए थे उसमें भी डाला था, दही के मैरिनेशन में भी डाला था और हमने सब्जी में भी डाला है, तो नमक आपको उसी हिसाब से डालना है कि नमक तेज़ ना हो जाए, थोड़ा-थोड़ा नमक डालना है। सब्जी उबलने के बाद ये सब्जी रेडी हो गई। उसके बाद डाला है मैंने हरा धनिया और थोड़ा सा गरम मसाला। और इसकी थिकनेस आपको जितनी रखनी है अपने हिसाब से आप रखिए, जितनी पतली जितनी गाढ़ी रखनी है उस हिसाब से रखिए। आपको बेसन के गट्टे की ये रेसिपी कैसी लगी है प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए and please subscribe the channel.